आज हम बनाने जा रहे हैं गनेश चतूर्थी के मोगे पर बहुत ही टेस्टी लड़ू बहुत ही कम इंग्रीडियन्स के साथ बन जाते हैं और क्योंकि गई ये गणपती का स्पेशल परशाद है तो आप ये जरूर बनाएं चलिए स्टार्ट करते हैं ये देखिए सिर्फ इ इलम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल दिली की कुकिंग में सबसे पहले हम एक कप दूद लेंगे और उसको उबाल लेंगे दूद के हम अंदर हम मिलाएंगे इलाइची पाउडर इलाइची पाउडर से मीठे का जो टेस्ट होता है वो बहुत ही बेटर हो जाता है तो इलाइची पाउडर हमने डाला है और ये इलाइची वाला हमारा दूद उबल गया है इसके बाद हम डालेंगे इसमें एक कप नारेल का बुरादा तेज गैस पर अच्छी तरीके से चलाते रहेंगे जब तक दूद को नारेल का बुरादा पूरी तरह अग्जोब ना कर ले हाई फ्लेम रखेंगे इस टैंक और अच्छी तरीके से चलाते रहेंगे इसको यह देखिए और अब हम इसमें मिलाएंगे आधा कप मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर आप कोई से भी ब्रैंड का ले सकते हैं अगर आप ज़्यादा नहीं लेना चाहते तो वो जो छोटे छोटे पाउच मिलते हैं आप उस तरीके के तीन पाउच डाल सकते हैं गैस मंदी कर देंगे और अच्छी तरीके से चलाते रहेंगे इसको तीनों चीजे आपस में बहुत अच्छी तरह मिक्स हो जानी चाहिए दूद नारियल और मिल्क पाउडर अब हम इसमें दो चमच घी एड़ करेंगे इसके इससे जो इसका सॉफ्टनस है वह बहुत अच्छी आती है और यह देखिए अब इस मिश्रण ने पैन को छोड़ना शुरू कर दिया है तो इसलिए अब हम इसको गैस से उतार कर ठंडा करेंगे जब तक पैन ठंडा ना हो जाए जब तक इसको चलाते रहें और अगर आपने पैन में नहीं करना तो किसी दूसरे बरतन में निकाल लेंगे इसको और इसे गुन-गुना होने देंगे यानि कि यह गरम नहीं होगा लेकिन आपके हाथों के टच से लगेगा कि यह गरम है अब हम इसमें अड़ करेंगे आदा कप बूरा तूटी-फूटी डालेंगे इसमें हम आप किसी भी कलर की डाल सकते हैं हमारे पास रेड और ग्रीन है इसको हाथ से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे गरम में कभी भी बूरा ना डालें नहीं तो वो मैल्ट हो जाती है और बनाने में बहुत दिक्कत आती है तो आप कभी भी गरम में ना डालें जब वो बिल्कुल हलका सा लुक वाम रह जाए तभी उसमें मीठा, चीनी या बूरा डालें और यह देखिए हलके हाथ से अब इसको कोट कर लेंगे नारियल के बुरादे में आप साइज अपने हिसाब से कम या ज़्यादा बना सकते हैं यह देखिए यह कितने सुन्दर लग रहे हैं, खाने में बहुती सुन्दर लगते हैं अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आती है द्वनपती के लिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ में दिये हुए बेल आइकेन के बटन को दबाएं ताकि मेरी हर रेस्पी की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके और अगर आपको लड़ू की रेस्पी अच्छी लगती है तो इस दोस्तों के साथ शेर करें, लाइक करें